तो वेलकम बैक फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आपका अपने चैनल Hindi gk tricks पर। देखिए हमारी जो प्रमुख शासकों की सीरीज चल रही है, जिसमें हमने प्रीवियस वीडियो में आ, महापद्म आ, जो नंद को हमने डिस्कस किया था, तो महापद्म नंद के आठ पुत्र थे। उन आठ में से सात पुत्र को हम आज के इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए करते हैं शुरू। तो महापद्म आ, जो सबसे पहले है पंडुक। तो महापद्म नंद का जो सबसे बड़ा पुत्र था वो कौन थे? पंडुक था। तो पंडुक महापद्म नंद का सबसे बड़ा पुत्र था। ध्यान रखना आठ पुत्र थे इनके, जिसमें से सात को हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे, धनानंद को हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। पंडुक को पुराणों में क्या कहा जाता है? सहलिन या सहल्य के नाम से जाना जाता है। ये दोनों नाम इंपॉर्टेंट है, आपसे पूछे जा सकते हैं कि भाई सहलिन या सहल्य के नाम से किसे जाना जाता है, तो पंडुक को जाना जाता है। पंडुक के वंशजों ने कौन से वंश की स्थापना की थी? सेन वंश की। पंडुक के वंशजों ने, यानी जो पंडुक के पुत्र वगैरह या इनके जो भी थे, इनके जो वंश चला था, उन्होंने सेन वंश की स्थापना की थी। नेक्स्ट है पंडुगति। पंडुगति को अयोध्या के देव वंश का मुखिया माना जाता है। कौन से का? देव वंश का। महापद्म नंद के दूसरे पुत्र को ही क्या कहा जाता है? महाबोधि वंश में पंडुगति तथा पुराणों में संकल्प के नाम से जाना जाता है। तो ध्यान रखना है, पंडुगति का जो दूसरा नाम है वो संकल्प भी है। ये महापद्म नंद का दूसरा पुत्र था, तो इसको महाबोधि वंश में पंडुगति और पुराणों में क्या कहा गया है? संकल्प के नाम इसको दिया गया है। और अयोध्या का जो देव वंश है उसका मुखिया पंडुगति को ही माना जाता है। नेक्स्ट है भूतपाल। महापद्म नंद के जो तीसरे पुत्र थे भूतपाल, ये कहाँ थे? विदिशा के प्रशासक थे। ये तीसरे नंबर के, ध्यान रखना, महापद्म नंद के तीसरे पुत्र। विदिशा का जो नंदी वंश है वो भूतपाल का ही वंशज है। मतलब जो भूतपाल के वंशज हुए उन्होंने जो विदिशा में नंदी वंश है उसकी स्थापना की थी। भूतपाल को भूत नंदी के नाम से भी जाना जाता है। इंपॉर्टेंट, एग्जाम में पूछा जा सकता है कि भूत नंदी के नाम से किसको जाना जाता है, तो भूतपाल को ही भूत नंदी के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट है राष्ट्रपाल। कलिंग का मेघ वाहन वंश तथा महाराष्ट्र का सात वाहन वंश जो है राष्ट्र, ये जो है राष्ट्रपाल की ही देन है, ध्यान रखना है। ये नेक्स्ट यानी कि चौथे नंबर के पुत्र थे किसके? महापद्म नंद के। अब कलिंग का जो मेघवाहन वंश है और महाराष्ट्र का सातवाहन वंश, ये राष्ट्रपाल की ही जो है देन है। और देखिए राष्ट्रपाल काफ़ी एक अच्छा शासक था। तो राष्ट्रपाल प्रशासनिक कुशलता और सक्षम प्रतापी राजा होने के कारण इस क्षेत्र का जो नाम था वो क्या पड़ा? महाराष्ट्र पड़ा। तो राष्ट्रपाल के प्रशासनिक कुशलता और सक्षम प्रतापी राजा होने के कारण इस क्षेत्र का नाम महाराष्ट्र पड़ा था। महाबोधि के अनुसार राष्ट्रपाल महापद्म नंद का कौन सा पुत्र था? चौथा पुत्र था, चौथे नंबर का था। नेक्स्ट है गोविषाणक। देखिए गोविषाण से क्वेश्चन डायरेक्टली पूछा जाता है कि काशीपुर का जो पुराना नाम था ना वो गोविषाण ही था। काशीपुर उत्तराखंड में है।
महाबोधि वंश के अनुसार महापद्म नंद के पांचवें पुत्र कौन थे? गोबी शाड़क थे। उत्तराखंड का जो कुलिंद वंश है वो गोबी शाड़क का ही वंशज है, ध्यान रखना है। तो गोबी शाड़क कौन थे? महापद्म नंद के पांचवें पुत्र थे। और उत्तराखंड का जो कुलिंद वंश है ये गोबी शाड़क का ही जो है वंशज है, गोबी शाड़क का ही वंश है। नेक्स्ट है दस सिद्धक। महापद्म नंद का छठा पुत्र कौन था? दस सिद्धक ही था। और दस सिद्धक के वंशजों ने 250 ईस्वी से 510 ईस्वी तक जो है शासन किया था। नेक्स्ट है केवर्त। महापद्म नंद के सातवें पुत्र का नाम क्या था? केवर्त था, सातवें पुत्र। महापद्म नंद ने इन्हें अलग न रखकर अपने पास ही रखा था, मतलब कोई इनको एरिया स्पेसिफाई नहीं किया था, अपने साथ ही रखा था। और ये जो केवर्त था ये महापद्म नंद के जहाँ भी जाते थे उनके साथ क्या था और रहता था, उनका बॉडीगार्ड या अंगरक्षक बनकर। और महा जो केवर्त की मृत्यु हुई थी पिता के साथ जो जहरीला खाना था, खाना खाने से हुई थी, मतलब पिता के साथ ही खाना खा रहे थे, उसमें किसी ने जहर दे दिया था और वही खाना खाने के कारण केवर्त की भी मृत्यु हो गई थी। तो केवर्त का जो वंश था वो आगे नहीं चल पाया था। तो फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में इतना ही। जो आठवें पुत्र हैं महापद्म नंद के, धनानंद, इसको हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे कि वहाँ से मौर्य साम्राज्य की भी स्थापना हो जाएगी। तो मौर्य के बारे में भी उसमें थोड़ा सा आपको बता देंगे। तो वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें। Thank you for watching, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।